हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? सो गाइस, वीडियो में हम d and f block elements के क्वेश्चंस कर रहे हैं जो कि JEE Main January 2024 attempt में आए थे। ये पार्ट थ्री है। पार्ट वन एंड टू मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इस थ्री पार्ट्स में डी एफ ब्लॉक के क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए। Chapterwise और ईयर वाइज Playlist बनी हुई है, उसको अगर आप देखना चाहते हैं एक बार जरूर देखें। सो फिलहाल इसमें हम स्टार्ट करते हैं। Alkaline oxidative fusion of M N O two gives A, which on electrolytic oxidation in alkaline solution produces B, A and B respectively are. Guys ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उस पर काफी बार क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। देखिए देखिए जब मैग्नीज की बात करते हो तो मैग्नीज और ऑक्सीजन से कंबाइन होके जो भी ऑक्साइड बनेगा या जैसे आयंस बन गए कुछ, जैसे परमैग्नेट या मैग्नेट, ये बेसिकली तीन टाइप के इंपॉर्टेंट हैं कंपाउंड्स जो बार बार पूछे जाते हैं। देखिए अब मैं इसको एक आपको बहुत एक्सटेंसिवली अच्छी तरह से बता दूंगा। एक है एम एन ओ टू, दूसरा है M N O four two negative जिसको आप मैग्नेट आयन बोलते हो, और फिर एक है एम एन ओ फोर नेगेटिव जिसको आप परमैग्नेट बोलते हो। ओके, नाउ एक चीज ध्यान रखिए, ये, ये कलर ग्रीन कलर का होता है and this is purple colour. Okay, अब देखिए क्या होता है कि स्टार्ट होती है कहानी आपकी एम एन ओ टू से। ओके, जब एम एन ओ टू सबसे पहले ऑक्सीडाइज होके ये कन्वर्ट होता है M N O four two negative में, और जब आप इसको फर्दर ऑक्सीडाइज करते हो, ठीक है, तो ये कन्वर्ट हो जाता है एम एन ओ फोर नेगेटिव में। पहली बात तो इसको ये ध्यान रखें। ओके, अब देखिए इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फोर से प्लस सिक्स और यहाँ पे फाइनली प्लस सेवन पे हो गई। इसके आगे ऑक्सीडेशन नहीं हो सकता क्योंकि मैग्नीज की plus seven maximum oxidation state होती है। ये इकलौता एक ऐसा एलिमेंट है जो कि प्लस सेवन ऑक्सीडेट में एग्जिस्ट करता है। समझ में आया? अब देखिए रिएक्शंस क्या होती है। जनरली जब आपको एम एन ओ टू से M N O four two negative में कन्वर्ट करना होता है तो जनरली क्या बोला जाता है कि M N O two fused with alkali, fused with alkali या एल्कलाइन मीडियम में। एल्कली जैसे आप के ओ एच ले लोगे, एन ए ओ एच ले लोगे, और उसके बाद में इसका क्या हो जाता है, oxidised, oxidised with air. Okay, fuse, पहले इसको फ्यूज किया विद एल्कली एंड then उसके बाद ऑक्सीडाइज किया विद एयर या और के एन ओ थ्री। तो ये कंडीशंस दी हुई जाती है, याद कर लेना गाइस, इंपॉर्टेंट है बहुत। इसके बाद जब इस ये बन जाता है, इसको इसमें कन्वर्ट कर दिया जाता है, इसको क्या बोलते हो, electrolytic oxidation in alkaline medium. So electrolytic oxidation in alkaline medium. तो एल्कलाइन मीडियम जैसे के ओ एच अगेन ले लो, एन ए ओ एच ले लो, वगैरह वगैरह, ठीक है। तो पहली बात तो जो क्वेश्चन में पूछा हुआ है वो यही चीज पूछी हुई है। इसकी अगर आपको रिएक्शंस देखनी है तो जो फर्स्ट पार्ट है उसकी ये रिएक्शन हो गई और जो ये सेकंड पार्ट है उसकी ये रिएक्शन हो गई। समझ में आया? ठीक है। अच्छा एक चीज और ध्यान रख लीजिए, जब आपको ये तो ऑक्सीडेशन हो गया, अब देखिए जब MnO4 नेगेटिव यहाँ पे अगर इसको मुझे हीट कर दूं, समझ में आया? देखिए अगर मैं MnO4 नेगेटिव को हीट कर देता हूं तो ये बेसिकली दोनों कंपाउंड्स में ब्रेक हो जाता है, MnO2 and MnO4 2 negative में। इंपॉर्टेंट है, यानी जब प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट है उसको हीट करोगे तो ये क्या करेगा, प्लस फोर प्लस सिक्स दोनों में ब्रेक हो जाता है, ठीक है। सो फिलहाल जो आपने देख लिया इसमें क्या हो गया, ए एंड बी क्या हो गया आपका MnO4 2 नेगेटिव है, MnO4 नेगेटिव, यानी option number two will be your final answer. Next question देखते हैं, A and B formed in the following reactions are. देखिए जो JEE Main 2024 हुआ है January का, इसमें क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट पे मतलब बहुत बार बहुत क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, छह सात बार। ओके, सो इस चीज ये रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, पहले भी इसके काफी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। देखिए A and B formed in the following reactions are. So जो बेसिकली ये क्या है, C R O two C L two, ये बोलते हैं आप इसको क्रोमाइल क्लोराइड। ओके, तो क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट होता है बेसिकली एक to test the presence of chloride ions. ये तो बात हो गई। अब इसमें देखिए मैं मेन ये रिएक्शंस होती है, इनको कैसे करें। देखिए सबसे पहले क्या होता है, एक साल्ट ले लिया होता है, साल्ट जिसमें ऑब्वियसली क्लोराइड आयन प्रेजेंट होगा, जैसे NaCl। इसमें क्या करते हैं, equal amount of solid K2Cr2O7 डाल देते हैं, ठीक है। अब ध्यान रखना आप, और उसके बाद में आप कर देते हो ऐड कंसंट्रेटेड H2SO4, और जब इस पूरे मिक्सचर को आप हीट करते हो ना, तो कुछ वेपर्स या कुछ गैसेस रिलीज होती है, ठीक है। वो होती है basically C R O two C L two chromyl chloride की, और जो कि बेसिकली रेडिश ब्राउन कलर की होती है। रेडिश दे देंगे कभी कभी, कुछ ब्राउनिश दे देंगे, रेडिश ब्राउन लिख देंगे, ये ध्यान है। उसके अलावा दूसरी रिएक्शन हो जाती है, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने NaCl ले लिया यहाँ पे, तो NaCl हो गया, K2Cr2O7 हो गया, H2SO4 ऐड करके क्या बन जाता है यहाँ पे, C R O two C L two, K H S O four, okay, plus H two O plus N A H S O four. Okay, एक बात ध्यान रखिए, मैंने NaCl लिया था तो यहाँ पे K H S O four तो बन गया K two C R two seven से, और NaCl वाला ये N A, N A H S O four बन गया। लेट जैसे अगर मैं यहाँ पे सिर्फ KCl लेता तो यहाँ पे N A H S O four ना बन के यहाँ K H S O four ही इकलौता बचता, ये जरूर ध्यान देना, ठीक है। अब क्या होता है, जो ये वेपर्स रिलीज होती है ना, इसको फर्दर हम NaOH में ऐड कर देते हैं, ठीक है। अब वो क्या है, ये रिएक्शन दी हुई है ये वाली। जब इसको आप NaOH में रिएक्शन को ऐड करते हैं तो एक येलो कलर का सॉल्यूशन बनता है। येलो कलर का जो सॉल्यूशन होता है वो बेसिकली क्या होता है, N A two C R O four, N A two C R O four होता है, जो कि येलो कलर का एक सॉल्यूशन बनता है जिसमें, ठीक है। तो C R O two C L two plus N O H N A two C R O four बना, और इसमें N A C L plus H two और बन जाता है। तो ये वाली रिएक्शन होगी। तो इससे आपको समझ में आ गया होगा C R O two C L two N H add करा तो इसमें क्या हो गया, N A two C R O four.
समझ में आया? तो इसमें देखिए ऑप्शंस में भी मुझे दिख रहा है कि मेरा ऑप्शन नंबर वन है। खैर नेक्स्ट रिएक्शंस देखते हैं। अब क्या होता है कि इसमें ना फर्दर टेस्ट होते हैं, इसको दो पार्ट में ब्रेक करते हैं, एक पार्ट में आप कुछ एसिटिक एसिड वगैरह डालते हो, वो डिफरेंट रिएक्शन है। जो ये वाली रिएक्शंस है वो बेसिकली इसमें क्या करते हो, जो ये Na2CrO4 निकला, येलो कलर बना Na2CrO4, ठीक है। अब इसमें क्या करते हो आप, बेसिकली एसिडिक मीडियम में इसमें H2O2 ऐड कर देते हो, तो यहाँ पे CrO5 बन जाता है, यानी क्रोमियम पेंटाऑक्साइड, और साथ ही साथ इसमें H2O भी निकल जाता है, ठीक है। तो अब मेरा बैलेंस आउट नहीं किया हुआ है, ये समझो कि अगर मैं इसे भी हटा दूं तो क्रोमेट आयंस जब एसिडिक मीडियम में H2O2 से मिलते हैं तो CrO5 and H2O बनाते हैं। तो इसमें देखिए ए था Na2CrO4, यहाँ लिया HCl H ion acidic medium H2O2, तो बी क्या बना CrO5 along with H2O। तो CrO5 क्या होता है, क्रोमियम पेंटाऑक्साइड। ओके, तो इसका स्ट्रक्चर बेसिकली ये होता है, बटरफ्लाई स्ट्रक्चर बोलते हैं इसको, और इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पर्पज से, ठीक है। तो ये बन गया बी। तो इसके अकॉर्डिंग क्या option number one is your final answer. Next question देखते हैं, identify correct statements from below. तो पहला है chromate ion is square planar. So देखिए आप बेसिकली कभी कभी दो तरह के आयन ये पढ़ते हैं जो क्रोमियम वाले होते हैं। एक तो आप बोल देते हो उसको क्रोमेट, जिसका क्या बोलते हो आप C R O four two negative होता है बेसिकली, जैसे K two C R O four, N A two C R O four, तो basically C R O four two negative ये आयन प्रेजेंट होता है क्रोमेट में, ठीक है। और दूसरा आप एक देखते हो डाइक्रोमेट, ओके, तो डाइक्रोमेट में क्या हो जाता है C R two O seven two negative, समझ में आया? और दोनों ही की दोनों टेट्राहेड्रल शेप में होता है, मतलब ये तो दो टेट्राहेड्रल से चिपक के बना होता है, ये सिंपल टेट्राहेड्रल शेप में ही होता है। तो C R double bond O double bond O O negative and O negative, ये टेट्राहेड्रल शेप बनी हुई होती है इसकी। तो पहला तो हो गया गलत। सिमिलरली मैं डाइक्रोमेट का भी आपको एक बता देता हूँ। तो C R double bond O, C R double bond O इधर लिखो, एक डबल बॉन्ड ओ, एक इधर डबल बॉन्ड ओ, एक ओ नेगेटिव, इधर ओ नेगेटिव, और एक ये इससे जुड़ा होता है। तो ये भी दो टेट्राहेड्रल डिफरेंट शेप से जुड़ा हुआ होता है। ओके, सो फिलहाल ये पहला वाला तो हो गया। The dichromates are generally prepared from chromates. Okay, तो this is a correct statement. आपको मैं एक चीज समझाता हूं, देखिए बहुत अच्छा है, यानी देखिए C R O four two negative और C R two O seven two negative, यानी क्रोमेट ये हो गया एंड डाइक्रोमेट ये हो गया, ये बेसिकली इंटरचेंजेबल है। जब मैं फॉर एग्जाम्पल किसी एसिडिक मीडियम में इसको डालूंगा, ठीक है, तो ये कन्वर्ट हो जाता है इसमें, और जब डाइक्रोमेट को किसी बेसिक मीडियम में डालूंगा तो बेसिकली ये क्रोमेट में कन्वर्ट हो जाता है। तो इसमें कभी-कभी ये भी पूछा जा सकता है कि जब सिस्टम का पीएच डिक्रीज होगा तो ये क्रोमेट डाइक्रोमेट में कन्वर्ट हो जाएंगे, और जब सिस्टम का पीएच इंक्रीज होगा तो ये रिवर्स हो जाएगा। समझ में आया? ठीक है। अब देखिए एक चीज देखिए, यानी एसिडिक मीडियम में जो क्रोमेट बेसिकली येलो कलर का होता है वो ऑरेंज कलर में चेंज हो जाएगा, या कहूं तो येलो कलर और गाढ़ा हो जाएगा। समझ में आया? तो ये करेक्ट स्टेटमेंट हो गया। The green manganate ion is diamagnetic. तो ये मैग्नेट आयन, अ, मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि जब आप MnO2 से MnO4 2 नेगेटिव में आते हो, यानी मैग्नेट, और उसको फर्दर ऑक्सीडेशन करते हो MnO4 नेगेटिव, तो ये क्या होता है, ग्रीन कलर का होता है, ओके, और ये क्या होता है आपका पर्पल कलर का। अब N O, MnO4 2 नेगेटिव की अगर आपको देखना है, इसमें क्या हो जाएगा, एम एन ऑक्सीडेशन स्टेट देखते हैं, प्लस फोर टू या eight, with minus sign equals to minus two, यानी एम एन हो गया इसमें प्लस सिक्स, यानी डी वन ऑक्सीडेशन उसमें हो गया, और ये क्या हो जाएगा, पैरामैग्नेटिक, है ना। देखिए ये तो जो होता है ये पैरामैग्नेटिक होता है, और ये क्या हो जाएगा, डायमैग्नेटिक हो जाता है। ये चीज और ध्यान रखें। तो ये क्या हो गया, करेक्ट इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया ना, डायमैग्नेटिक बोला हुआ बल्कि ये पैरामैग्नेटिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dark green coloured K two M N O four disproportionate in neutral और acidic medium to give permanganate. So this is a correct statement. कैसे? देखिए मैं इतनी बार आपको बता चुका हूं। देखिए एक ऑर्डर है, MnO2 से चेंज हुआ MnO4 2 नेगेटिव, इससे चेंज हुआ MnO4 नेगेटिव, ठीक है। इसको MnO4 नेगेटिव को हीट करूंगा तो ये ब्रेक हो जाएगा MnO4 2 नेगेटिव प्लस MnO2 में। अगर मैं ये तो हो गया, यहां से इस पे चले गए, यहां से इन रिवर्स चले गए। अब इकलौता ये बजाय यहां से यहां और यहां आना है, तो इस केस में क्या होता है, MnO4 2 नेगेटिव को अगर एसिडिक मीडियम में डालोगे, फॉर एग्जांपल HCl में डाल देता हूं, और यहाँ K2MnO4 हो गया, ओके, तो ये क्या करता है, ब्रेक हो जाएगा इनटू दिस एंड दिस, यानी MnO2 प्लस KMnO4 बन जाएगा, साथ में H2 एंड KCl, ठीक है। ये फिलहाल इतना जरूरी नहीं है, लेकिन ये होना चाहिए कि जब मैं इसमें इसको देखिए, इसको ऑक्सीडाइज करके ये, ये इसका हीट कर देता हूं, ये, ये मिल गया। अब इसको एसिड में डाल देता हूं तो ये और ये बन जाता है। It's as simple as that. और ये क्या हो गया, पर्पल।
ठीक है, तो डिस्प्रपोर्शनेट हो गया भैया, इसमें प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट है तो यहाँ पे तो हो गया इसका प्लस फोर रिडक्शन हो गया, और इसमें क्या हो गया प्लस सेवन, ये सॉरी ये प्लस सिक्स है ना, तो ये क्या हो गया प्लस फोर, और इसमें क्या हो गया प्लस सेवन, ऑक्सीडेशन भी हो गया रिडक्शन भी हो गया, तो क्या हो गया डिस्प्रपोर्शनेशन। ओके, और अगला स्टेटमेंट है with increasing oxidation number of transition element metal ionic character of the oxidation decreases. So this is a correct statement basically. So देखिए क्या होता है कि ड्यू टू दी, अ, जैसे ही, अ, ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज होती है, सो जो रिड्यूस्ड कैटायनिक साइज होता है और जो पोलराइजिंग पावर होती है उससे क्या होता है कि जो कोवेलेंट बॉन्डिंग होती है वो ज्यादा फेवरेबल होने लग जाती है rather than ionic compounds. Okay, Fajans rules एक बार पढ़ लेना आप। So this is also correct. So जो आपका करेक्ट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर 4, यानी B D E. Next question देखते हैं। The spin only magnetic moment for this is. Now देखिए गाइस, एन आई इसमें प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में है। ओके, प्लस टू ऑक्सीडेशन का मतलब थ्री डी एट हो गया outermost shell configuration. Now N H three basically इसका ध्यान रखिए, अगर एन एच थ्री किसी ऐसे मेटल के साथ जुड़ा हुआ है जिसमें, आ, प्लस टू या इससे लेस देन की ऑक्सीडेशन स्टेट्स है, तो यहाँ पे वीक फील्ड लिगेंड की तरह बिहेव करता है, और अगर, आ, प्लस थ्री और या उससे ऊपर कुछ है तो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड की तरह बिहेव करता है। यहाँ एन आई प्लस टू है तो वीक फील्ड लिगेंड होगा, यानी नो पेयरिंग हैपेंस। ठीक है, थ्री डी एट हो गया, तो अब इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स निकाल लो, 1 2 3 4, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स कैसे होंगे, 8 है तो पेयरिंग नहीं हो रही है, तो 1 2 3 4 5 6 7 8, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स कितने हो गए इसमें, ये 2, तो एन इक्वल्स टू 2 हो गया, तो म्यू यानी n equals to n plus two में रखते हो तो two into two plus two और ये हो गया टू रूट टू। इसको जब आगे आप सोल्व करोगे तो टू पॉइंट एट टू हो जाएगा, और क्योंकि टेन पावर माइनस वन में लिखना है तो twenty eight point two into ten to the power minus one. Okay, and this will be your final answer, यानी 28.2 लिख लो या 28 लिख लो, एक ही बात हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, choose the correct statements from the following. Now guys ये पूरा का पूरा क्वेश्चन NCERT में जो वन लाइनर्स दिए हुए होते हैं ना उस पर बेस्ड है, लेकिन देखिए, so M N two O seven is an oil at room temperature, this is a correct statement. So देखिए क्या है, मैंगनीज हेप्टाऑक्साइड एक कोवेलेंट ग्रीन, अ, ऑयल कंपाउंड होता है, ठीक है। So at room temperature basically ये क्या होता है, डार्क ग्रीन विस्कस लिक्विड तरह का एक ग्रीन ऑयल होता है, ठीक है। अब ये तो फिजिकल प्रॉपर्टीज है, देख करेक्ट है। V two O four reacts with acid to give V O two plus. देखिए अब ये अच्छा क्वेश्चन है, इसमें देखिए, इसमें समझने का भी नहीं है, इसमें भी देखने का है, लेकिन ये देखिए अब जैसे यहाँ वी टू ओ फोर का react with acid to give V O two two plus दिया हुआ है, और यहाँ पे V two O five does not react with acid, इन दोनों को एक साथ देख लेते हैं। देखिए क्या है, जब V2O4 को आप एसिड में डालते हो तो ये क्या होता है, डिसोल्व हो जाता है, डिसोल्व इन एसिड। जो V2O4 है गेट डिसोल्व इन एसिड और आपको VO2 plus salt देता है। समझ आया? V2O4 जब डिसोल्व करते हैं आप एसिड में तो VO2 plus, VO2 plus, okay. And similarly जब आपको V2O5 होगा तो ये क्या होगा, अगर एल्कलाइन मीडियम में है तो ये VO4 3 negative में कन्वर्ट हो जाता है, और जब एसिडिक मीडियम में है तो ये VO4 positive में कन्वर्ट हो जाता है। तो अब देखिए V2O4 reacts with acid to give VO2 2 plus, incorrect, VO2 plus है, और V2O5 does not react with acid, यहाँ रिएक्ट कर रहा है भाई साहब, दिख तो रहा है, इनकरेक्ट, ठीक है। CRO is a basic oxide. अब इसमें मैं आपको बताता हूँ भाई, आ, ये देखिए डायरेक्ट उसमें से उठा हुआ है, मैं आपको दो दो V2 का भी और उसका भी बताता हूँ। देखिए जब V2O3, V2O4, V2O5, ठीक है, ये क्या है, जब इसमें एक एक O बढ़ा रहे हो आप तो ये क्या होता है, बेसिक, ये लेस बेसिक, अभी क्या हो गया, और कम बेसिक हो गया, इनफैक्ट ये एम्फोटेरिक हो गया। तो यानी एक तरह से समझो बेसिक कैरेक्टर डिक्रीज होता जा रहा है फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, समझ है। एंड जब आप इसका क्रोमियम का देखते हो C R O and C R two O three, तो इसमें ये बेसिक होता है। And again left to right क्या हुआ, जैसे ऑक्सीजन बढ़ा तो बेसिक कैरेक्टर डिक्रीज हो गया, यानी ये अब एम्फोटेरिक हो जाता है। इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं, जैसे जैसे इन दोनों में ऑक्सीजन बढ़ा बेसिक कैरेक्टर डिक्रीज होता गया। तो इसका मतलब क्या है, C R O is a basic oxide, yes NCERT का है ये सब कुछ, वैसा कुछ नहीं। तो ऑप्शन सी, ये जो सी स्टेटमेंट है ये भी करेक्ट हो गया। इसका मतलब जो आपका ऑप्शन नंबर टू है यानी ए एंड सी ओनली, ये करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, number of moles of H ion required by one mole of MnO4 negative यानी permanganate to oxidise oxalate to CO2 is. Now इसमें गाइस मैं आपको है ना हल्का सा एक बैकग्राउंड भी दूंगा और आपको समझ में आ जाएगा, और इस टाइप के क्वेश्चन आप पे कभी भी गलत नहीं होंगे। देखिए आपको आ, मैं पिछले क्वेश्चंस में भी बहुत बार बता चुका हूँ कि ये MnO4 negative है ना, परमैंगनेट आयन, इसकी रिएक्शंस होती है बहुत बार, या तो एसिडिक मीडियम में कर देंगे, इसकी देर पूछ भी लेते हैं, और या basic I mean in fact neutral या फेंटली एल्कलाइन मीडियम बोलते हैं, और इसमें होते हैं। तो देखिए एसिडिक मीडियम में जो MnO4 negative है Mn2 plus में कन्वर्ट होता है, और ये जो MnO4 negative है फेंट न्यूट्रल या फेंटली एल्कलाइन मीडियम में MnO2 में कन्वर्ट होता है, जिसमें हम क्या बोलते हैं कि ये प्लस सेवन से प्लस टू में हो गया, यानी प्लस फाइव का चेंज, और ये प्लस सेवन से आप प्लस फोर में चेंज हो गया, यानी प्लस थ्री का चेंज, ठीक है। नाउ जो एक क्वेश्चन पूछा गया है, number of moles of H ions required by one mole of permanganate requires to oxidise oxalate to CO2 is, ये इस वाले पार्ट का पूछा हुआ है, यानी ये खुद का तो रिडक्शन हो रहा है इसका, ओके, तो इनको ऑक्सीडाइज कर रहा है ऑक्सलेट आयन को। तो इसमें गाइस अब मैं आपको एक चीज बताता हूँ, देखिए जब एसिडिक मीडियम में आप परमैंगनेट लेते हो, या आप हम ये बोल देते हैं कि एसिडिफाइड परमैंगनेट सॉल्यूशन होता है, वो क्या करता है, ऑक्सलेट को कर देता है कन्वर्ट CO2 में, यानी ऑक्सीडाइज। ये क्या हो रहा है, ऑक्सीडाइजेज, खुद का रिडक्शन हो, इसको ऑक्सीडाइज कर देता है। आयरन टू को कर देता है आयरन थ्री में ऑक्सीडाइज, नाइट्राइट्स को कर देता है ऑक्सीडाइज नाइट्रेट्स में, एंड आयोडाइड को, यानी आपको ये तो क्वेश्चन बहुत बार पूछा हुआ है, ये कर देता है फ्री आयोडीन में, यानी आई टू। ओके, इसको और गौर से देखोगे तो ऑक्सलेट को मैंने बोला यानी सी डबल ओ नेगेटिव, ये हो गया ऑक्सलेट आयन, इसको कर दिया सी ओ टू में, एफ ई टू प्लस को कर दिया इसमें, एन ओ, ठीक है, एन ओ टू नेगेटिव को कन्वर्ट कर दिया एन ओ थ्री नेगेटिव में, एंड सिमिलरली आई नेगेटिव को कर दिया आई टू में कन्वर्ट। समझ में आ गया गाइस, ठीक है। बस आ, आपको क्या देखना है इसमें, ions required by one mole of M N O four to oxalate two, यानी जो ये पहली रिएक्शन है इसकी पूछी हुई है। बस अब इसको देखिए, ये रिडक्शन की रिएक्शन है, ये ऑक्सीडेशन के, दोनों को कंबाइन कर दो, यानी M N O four negative plus C two O four two negative, इसको लिख दिया C two O four two negative, ये देता है एम एन टू प्लस ये वाला एंड प्लस सी ओ टू। अब बस इसके बाद आपको इसको बैलेंस आउट करना है रिडॉक्स रिएक्शन की तरह। मैं इसमें डायरेक्ट लिख रहा हूँ, लेकिन रिडॉक्स रिएक्शन की तरह आप इसको बैलेंस कर ले। जब बैलेंस करोगे तो क्या होगा, टू एम एन ओ फोर ये, ये five plus sixteen H ion, okay, और इधर क्या हो जाएगा, two M N two plus ten C O two plus eight H two O. ये जब बैलेंस कर लेंगे आप तो क्या हो गया, one mole, number of moles of H ion required one mole of N O four. देखिए टू मोल है तो सिक्सटीन एच आयन रिक्वायर्ड है, और अगर वन मोल हो जाएगा एम एन ओ फोर नेगेटिव तो सिक्सटीन डिवाइड बाई टू यानी एट एच आयन हो जाएगा, एंड यानी जो एट है will be your final answer. Next question देखते हैं। In the reaction of potassium dichromate, potassium chloride and sulphuric acid, the oxidation state of chromium in the product is. Now guys this again, ये जो क्वेश्चन है ये क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट पे आता है। क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट क्या होता है, एक टेस्ट है to test the presence of chloride ions. So देखिए बेसिकली क्या है, आ, इस आ, जैसे फॉर एग्जांपल अभी मैं इसको नहीं बता रहा हूँ, केसीएल के यूज करके, एनएसीएल के थ्रू यूज करके बता रहा हूँ, ताकि आपको दोनों रिएक्शन में डिफरेंस समझ में आ जाएगा कि केसीएल और एचसीएल। देखिए फॉर एग्जाम्पल जब हम कोई साल्ट लेते हैं, जैसे एनएसीएल हो गया इस केस में, जिसको टेस्ट करना है, उसमें K two C R two seven डाल देते हैं इक्वल अमाउंट, और इसमें concentrated H two S O four add कर देते हो, तो एक आपको वेपर्स प्रोड्यूस होंगी या गैस प्रोड्यूस होगी। वे किसकी होती है? क्रोमाइल क्लोराइड की, C R O two C L two. ये रेडिश ब्राउन कलर की होती है और इसी टेस्ट से इसका टेस्ट का नाम आया C R O two C L two plus K H S O four, क्योंकि देखिए K H S O four plus N A H S O four, N A के दोनों बने हैं, देखिए के के भी एन के भी, और प्लस एच टू, ठीक है, समझ में आया। अब इसके बाद और टेस्ट होता है कि C R O two C L two को आप एन ओ एच पे डाल देते हो और आपका बेसिकली येलो कलर का कंपाउंड बनता है। उस पर नहीं जाते सेकंड रिएक्शन में, अभी बस इसमें क्योंकि इतना ही पार्ट पूछा हुआ है फर्स्ट का, ठीक है। अब एक चीज देखिए, यहाँ NaCl लिया था मैंने, तो यहाँ ये दोनों बन गए, क्योंकि क्वेश्चन में क्या किया है, पोटेशियम क्लोराइड लिया है। अब देखिए अंतर देखिए कहाँ जाएगा, अगर मैं Na के बजाय KCl ले लूं तो जो ये KHSO4 तो बन गया, लेकिन ये NaHSO4 जो इस Na के बना था वो भी हट के KHSO4 बन जाएगा, यानी ये इकलौता बनेगा। तो अंतर समझ में आपको NaCl और KCl लेने से, ठीक है। तो फिलहाल जो क्वेश्चन में पूछा क्या था, बैलेंस आउट भी आपको करने की जरूरत नहीं है इसमें, कि in the reaction potassium dichromate, potassium chloride and sulphuric acid जब मिला, the oxidation state of chromium in the product is, यानी जो प्रोडक्ट क्या बना, क्रोमाइल क्लोराइड। क्रोमाइल क्लोराइड का स्ट्रक्चर अगर आप देखोगे तो वही टेट्राहेड्रल शेप का होता है, C R O O C L C L, ठीक है। और इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट क्या देखोगे, देखिए माइनस टू प्लस टू, क्योंकि ओ ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, minus one plus one minus one plus one, कितने हो गया, two plus two plus one plus one, यानी सिक्स। एंड हियर क्या हो जाएगा, six will be your final answer. So I hope guys आपको जो क्वेश्चन है समझ में आएंगे। Thank you for watching. Third part भी कंप्लीट हो गया है, डी ब्लॉक आपका इसमें कंप्लीट हो चुका है। Okay, so thank you, bye.